हेलो दोस्तों, मैं हूँ आपकी jugadualka. तो चलिए get ready with me for festival season with one jugad, क्योंकि मेरे वीडियो में अगर जुगाड़ ना हो तो फिर मज़ा नहीं आता है। तो चलिए तैयार होते हैं। तो ये मेरे पास ड्रेस है। ये ड्रेस भी मैंने अपनी जो शादी की साड़ी रहती है उस साड़ी से मन, मैंने बनवाया है, क्योंकि ये साड़ी ये बहुत ही डार्क रेड कलर की थी, तो ये साड़ी मैंने अपने शादी के समय बस एक बार ही पहना था। तो साड़ी से मैंने शॉर्ट नायरा कट वाली कुर्ती और प्लाजो बनवा लिया है। और ये दुपट्टा तो बेहद ही खूबसूरत है। ये दुपट्टा मैंने लोकल मार्केट से ही लिया था और ये इतना प्यारा दुपट्टा है कि बिल्कुल दुल्हन वाली वाइब्स इसमें फिर से आ जाती है। तो देखिए मैंने सिर पे डाल लिया है और मैं कितनी सुंदर लग रही हूँ। तो ये मैंने ये नायरा कट का कुर्ती पहन लिया है और जितना आसान ये कुर्ती चुटकियों में पहनना होता है, अगर उतने आसानी से हमारी ज़िंदगी में भी बहुत सारी चीज़ें होने लग जाएँ तो कितना मज़ा आ जाएगा। और ये मैंने इसका प्लाजो भी पहन लिया है। तो चलिए अब तैयार होते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने सीरम लगा लिया फेस में। सबसे पहले या तो आप प्राइमर लगाइए या कोई ना कोई मॉइस्चराइज़र या कोई सीरम भी लगा सकते हैं, जिससे कि आपका जो makeup के पहले का जो फेस है वो बहुत ही अच्छा हो जाता है और makeup शाइनिंग करता है इससे। तो उसको अच्छे से हम मिला ले रहे हैं। और उसके बाद फिर मैंने थोड़ा सा फाउंडेशन लगा के और कंसीलर लगा लिया है अपने डार्क सर्कल को थोड़ा सा छुपाने के लिए। तो यहाँ पे मैंने ये सब करके मैं अच्छे से इसको मिक्स कर दे रही हूँ। उसके बाद मैंने थोड़ा सा फेस पाउडर लगा लिया है थोड़ा सा, और उसके बाद मैंने और इसके बाद फिर मैंने आई शेडो से अपना आई makeup किया है। तो क्योंकि मेरा आई makeup मैंने थोड़ा सा डार्क इसलिए किया है क्योंकि जो मेरा आज का जुगाड़ है वो आई makeup के ऊपर ही है। तो यहाँ पे अब मेरा जुगाड़ स्टार्ट होता है। तो मुझे आज थोड़ा सा डार्क बोल्ड आई makeup करना था। तो यहाँ पे मैंने विंग्स वाले जो मुझे आई लाइनर होता है वो लगाना था। तो मुझे इतने फ्रिक्वेंट अच्छे से नहीं आता है, तो मैंने यहाँ पे ये जुगाड़ लगाया है। जो आपकी पिन होती है हेयर पिन, उससे आप आईलाइनर उसमें लगाकर और उससे आप एक बेस तैयार कर सकते हैं। और उसके बाद फिर मैंने यहाँ पे आईलाइनर अप्लाई किया है। तो यहाँ पे बहुत अच्छा जो बे उसके कारण जो जुगाड़ के कारण ये बहुत अच्छा आ, उसमें आईलाइनर हम लगा रहे हैं तो बहुत अच्छी सी बोल्ड सी विंग्स वाली जो आईलाइनर है वो लग रहा है। ये आप वीडियो में देख रहे हैं। और नॉर्मली अगर हम लगाते हैं तो उतने अच्छे से हमें नहीं आ पाता है। जिनको ज़्यादा अच्छे से लगाते आता है तो वो हो सकता है लगा लेते होंगे, लेकिन मुझे ज़्यादा अच्छे से आईलाइनर लगाते नहीं आता है, इसलिए मैंने यहाँ पे जुगाड़ से विंग्स वाली आईलाइनर लगाया लगाया है। और ये देखिए मेरी आंखें कितनी बड़ी बड़ी सी और अच्छी दिख रही हैं। फिर मैंने थोड़ा सा आई शेडो से टचअप कर लिया है और ये मेरा जो जुगाड़ है, ये जो मेरा हैक है, वो बहुत ही यूज़फुल लग रहा है मुझे, क्योंकि मैंने फ़र्स्ट टाइम ही इस जुगाड़ से लगाया है। तो आ, मेरे एक आँख में तो ये बहुत अच्छे से आया, दूसरी आँख में उतना फिनिशिंग नहीं आया, बट ठीक है, अगर हम फ़र्स्ट टाइम ट्राई कर रहे हैं तो ठीक है, बाकी बार बार अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो बनने लग जाएगा। यहाँ पे मैंने लिपस्टिक लगा लिया है। अब बीच में मेरा बेटा भी आ रहा है, अगर कह रहा है वीडियो अगर पसंद आया तो उसको लाइक कर दीजिए। और अब उसके बाद मैंने makeup फिक्सर से अपने makeup को फिक्स कर लिया है। इसी तरह काश हमारे जीवन में खुशियाँ भी फिक्स हो जाएं। मैचिंग की मैंने रिंग पहन ली है और अब उसके बाद अपने बालों को सजाने की बारी है। तो यहाँ पे मैं पहले सोची कि थोड़ा सा गले में भी मैं कोई ज्वेलरी डाल लूँ, तो मेरे पास ये एक पर्ल वाली ज्वेलरी थी, लेकिन ये बहुत हैवी हो रहा था क्योंकि मेरा जो कपड़ा है वो भी बहुत हैवी है ड्रेस, तो इस कारण मैंने पहले सोचा कि इसको पहनूँ, लेकिन फिर मुझे बहुत ज़्यादा हैवी लग रहा था तो मैंने यहाँ पे उसको उतार दिया। और उसके बाद फिर मैंने अब मेरे पास एक हेयर एसेसरीज़ था, ये इसको मैं जूड़े में भी लगा सकती हूँ। तो मैंने सोचा क्यों ना, क्योंकि मैं कोई ज्वेलरी नहीं पहन रही हूँ तो क्यों ना मैं अपने बालों को ही थोड़ा सा सजा लूँ। तो यहाँ पे मैंने हेयर पिन से इसको थोड़ा सा फिक्स कर लिया है और ये देखिए ये मेरे ड्रेस के साथ मैच भी कर रहा है और अच्छा भी लग रहा है। तो इसी तरह आप फेस्टिव सीज़न के लिए तैयार हो सकते हैं। ये लुक तो मैंने राखी में लिया था, लेकिन आप इसे कोई भी फेस्टिवल जैसे जन्माष्टमी है या कोई भी दूसरे फेस्टिवल सीज़न में भी आप वो कर सकते हैं। और ये अब मैंने यहाँ पे थोड़ी सी जूती पहन ली है और ये दुपट्टा जो है मेरा बहुत ही प्यारा है और इस दुपट्टे के कारण ये ड्रेस और भी ज़्यादा सुंदर लग रहा है। तो क्योंकि इसमें प्लेन दुपट्टा लेते तो भी वो उतना अच्छा नहीं लग रहा था, इसलिए मैंने इसके साथ हैवी दुपट्टा ही लिया। और अब ये मैंने इसके मैचिंग का एक पर्स ले लिया है। तो ये है मेरा फाइनल लुक और कैसा लग रहा है मेरा फाइनल लुक आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। शादी की जो हैवी साड़ियाँ होती हैं उनको आप इस तरह रीयूज़ कर सकते हैं, क्योंकि वो साड़ियाँ नॉर्मली हम उतना ज़्यादा नहीं पहन पाते हैं, तो जिससे हम इसको फेस्टिवल में कैरी कर सकते हैं। तो ये है मेरा फाइनल लुक। और आई makeup का ये जुगाड़ आपको कैसा लगा? मुझे तो बहुत अच्छा लगा, मैंने भी फर्स्ट टाइम ही ट्राई किया है, लेकिन ये बहुत अच्छे से आ गया है और अगर आप इसे दो या तीन बार प्रैक्टिस करेंगे तो ये बहुत ही अच्छा लुक देगा। तो चलिए अब वीडियो एंड पे है तो घिसी पिटी लाइनें बोल देते हैं। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक कर दीजिए, यूज़फुल लगे तो शेयर कर दीजिए, चैनल में नए हैं तो फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे मेरी आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। मेरा बेटा भी मेरे साथ में बोल रहा है तो कम से कम उसके लिए तो ये बात रख दीजिए। तो चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय श्री राम। अब यही लाइन मेरे बेटे की आवाज़ में। करो, लल्ला भी करे, हाँ बोलो बोलो यहाँ पे।
फ्रेंड्स, आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक करके बाय बाय, जय श्री राम।